हल्के आईब्रोज या eyelashes को घना, लंबा और डार्क कलर देने के लिए किसी रेमेडी की खोज है, यकीन मानिए आज के बाद किसी और रेमेडी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यूज़ करने के दो तरीके देख सकते हैं। इन दोनों तरीकों में से किसी भी तरीके को आप दो से तीन दिन तक यूज़ करके देखिएगा, रिजल्ट आपको ज़बरदस्त मिलने वाले हैं।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं Asan Gharelu Upay और मैं हूं पुष्पा शर्मा। मैं एक ब्यूटिशियन होने के साथ साथ एक वैद्य हूं।
इसी सिलसिले में सबसे पहली चीज़ चाहिए वो है ओनियन पील्स। इसमें भरपूर मात्रा में सल्फर, सेलेनियम, खनिज, विटामिन बी, सी होता है। ये कोलेजन ऊतकों के उत्पादन को सुधार करके आईब्रोज और eyelashes की ग्रोथ को तेज करता है और रोम को मजबूत करता है। फिर क्यों नहीं इसी प्याज के छिलकों से ऐसा कुछ उपाय किया जाए जिससे कि विदाउट साइड इफेक्ट हमारे आईब्रो और eyelashes की ग्रोथ तेज होने लगे। तो यहाँ पर मैं कुछ प्याज के छिलके को ले रही हूँ। इन प्याज के छिलके को आपको छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लेने हैं। रेसिपी को पैकिंग करने के लिए जो हम लोग सिल्वर पेपर का यूज़ करते हैं उसका एक छोटा सा टुकड़ा लेना है। उसमें अपने जो प्याज के छिलकों के छोटे-छोटे टुकड़े करके रखे हैं डालकर अच्छी तरह से पैक कर देना है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैं ऐसी वीडियो हमेशा देती रहती हूँ और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा। इसे अच्छी तरह से इस तरह से फोल्ड करके आप एक साइड में रख दीजिए। आगे मैं इसका प्रोसेस बताऊंगी। उससे पहले फैटी एसिड और लिग्नॉन से भरपूर आपको लेना है फ्लैक्स सीड्स, जो आपके आईब्रोज और eyelashes की ग्रोथ को तेज करने में हेल्प करेगी। एक बड़े बर्तन में मैं ले रही हूँ टू स्पून के करीब ये अलसी के सीड्स और इसमें आपको पानी डाल देना है वन ग्लास। बिल्कुल नॉर्मल पानी ही आपको ऐड करना है और इसे गैस पर बिल्कुल लो फ्लेम पे रख के जेल के रूप में तैयार करना है। बीच बीच में आप इसे चलाते रहे ताकि अलसी जो है वो बर्तन में चिपक ना पाए, अच्छे से जेल तैयार हो सके। तीन से चार मिनट भी आप देखिएगा बहुत इजीली इसका जेल तैयार हो जाता है। गैस को ऑफ कर दे और इसे अच्छी तरह से ठंडा कर ले। ठंडा होने के बाद ये थिक सा एक जेल तैयार हो जाता है। अब इसे छानने की ज़रूरत है। इसे आप छलनी की हेल्प से छानेंगे तो अच्छा से जेल आपका नहीं निकल पाएगा। इसे किसी कपड़े की हेल्प से या फिर मोजे वगैरह की हेल्प से अगर छाना जाए तो काफ़ी ज़्यादा और बहुत इजीली अलसी का जेल निकल जाता है। हाफ बाउल के बराबर है मेरे पास ये अलसी का जेल। इसे मैं दो भागों में बांट देती हूँ ताकि मैं दो रेमेडी आपको दिखा सकूँ। फर्स्ट रेमेडी तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है थ्री से फोर स्पून के करीब अलसी का gel, fatty acid, amino acid और vitamin A, B twelve, C, E से भरपूर एलोवेरा जेल यहाँ पर मैं ले रही हूँ वन स्पून के करीब। अगर आप चाहें तो फ्रेश एलोवेरा लेकर उसका भी जेल यूज कर सकती है, लेकिन उसे ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं किया जा सकता, इसलिए मैं यहाँ पर मार्केट का ही एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। हाइड्रेट करने के साथ साथ जीवाणुरोधी और एंटी फंगल विटामिन ई से भरपूर यहाँ पर मैं ले रही हूँ
वन स्पून के करीब कैस्ट्रॉल ऑयल जो आपके आईब्रोज और eyelashes की ग्रोथ को तेज करने में हेल्प करेगी। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है विटामिन ई का ऑयल, इसलिए मैं यहाँ पर वन स्पून विटामिन ई का ऑयल भी ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसकी जगह विटामिन ई के कैप्सूल भी दो इसमें ऐड कर सकती हैं। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करके आप दो से तीन महीनों के लिए भी स्टोर करके रख सकती हैं। इसे आपको डेली यूज़ करना है। दो बार अगर आप सुबह शाम यूज़ करें तो काफ़ी बेस्ट है। रात में अगर इसे लगाकर एज it is छोड़ दिया जाए तो काफ़ी बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं। इसे आप कॉटन की हेल्प से या किसी भी मस्कारा या आईब्रोज़ के ब्रश के हेल्प से यूज कर सकती हैं। इसे सिर्फ आप वन वीक के लिए यूज़ करके देखिएगा, आपके आईब्रोज eyelashes पर चमत्कार ना हो जाए तो कहिएगा। आइए देखते हैं सेकेंड रेमेडी। सिल्वर पेपर में जो आपने प्याज के छिलके के छोटे छोटे टुकड़ों में करके रखे हैं उसे आपको गैस पर रख कर अच्छी तरह से जला देना है। इस रेमेडी को बिल्कुल मार्केट का जिस तरह से आप मस्कारा या फिर आईब्रो पेंसिल ब्लैक कलर का यूज़ करती हैं, सेम उसी तरह का आप इसे यूज कर सकती हैं। दो से तीन मिनट में ही आप देखिएगा कि अच्छी तरह से प्याज के छिलके बिल्कुल ब्लैक कलर में हो जाएंगे और ये जो सिल्वर पेपर है ये बिल्कुल भी नहीं जलेगा। इसे ऊपर नीचे करके इस तरीके से पलट पलट कर अच्छी तरह से जला दीजिए। गैस को ऑफ करके इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लीजिए। ठंडा होने के बाद जो आपने इस सिल्वर पेपर में प्याज के छिलकों को जलाया है उसे अच्छी तरह से इस तरह से खोल कर निकाल लीजिए। इजीली ये सारे पाउडर आपके पास मिल जाएंगे। स्पून की हेल्प से या फिर किसी भी चीज़ के हेल्प से इस तरीके से बिल्कुल फाइन पाउडर इसका तैयार कर लेना है।
उम्र में eyelashes या आईब्रोज वाइट होने लगे हैं तो इस रेमेडी से उनकी इस प्रॉब्लम से भी छुटकारा मिल सकता है। इस सेकेंड रेमेडी को तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है टू स्पून के करीब ये अलसी का जेल और इसी में मिक्स कर रही हूँ
हाफ स्पून के करीब कॉफ़ी पाउडर। आप किसी भी कंपनी का कॉफ़ी पाउडर यूज कर सकती हैं। कॉफ़ी में कैफीन और पोषक तत्व होने के कारण ये ब्लड सर्कुलेशन को तेज करके बालों की ग्रोथ को तेज कर देता है, जिससे आईब्रोज और eyelashes की ग्रोथ तेज हो जाती है। अब जो आपने प्याज के छिलकों को जलाकर पाउडर तैयार किया है उसे इसमें मिक्स करना है। इसमें आपको उतना मिक्स करना है जितना आपको थिक और थिन बनाना है इस मस्कारा या फिर इस सीरम को। आप थोड़ा ज़्यादा भी इसमें यूज कर सकती हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कीजिए और स्टोर करके रख लीजिए। कॉटन के या फिर किसी भी ब्रश के हेल्प से इसे आईब्रोज और eyelashes पर यूज़ कीजिए डेली दो बार या फिर रात में लगाकर एज it is छोड़ दीजिए। आई होप कि eyelashes और आईब्रोज की ग्रोथ के लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ ऐसे ही वीडियो लेकर नेक्स्ट video में। तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू.